cgboard कक्षा 10वीं के विद्यार्थियों को sanskrit सब्जेक्ट का यहाँ पे मैं मॉडल पेपर दिखा देता हूँ। तो मॉडल पेपर देख लो, मैंने जितना भी प्रश्न बताया है वो सब के सब मोस्ट आईएमपी है। अगर आप उसकी तैयारी कर लिए हैं तो इस मॉडल पेपर को जरूर देखना, क्योंकि ये इस मॉडल पेपर के ही सेम टॉपिक पर ही क्वेश्चन आपके आएंगे। इसीलिए मैंने मॉडल, इसलिए मैं यहाँ पे मॉडल पेपर यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आपको ये मॉडल पेपर देखने के बाद क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो आप पूरा का पूरा फिर से तैयार करिए, क्योंकि आपके पास सुबह आठ बजे का समय है, पूरी की पूरी अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। इसीलिए मैं यहाँ पे मॉडल पेपर आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, जिससे क्या होगा कि अगर आप पेपर में जाओगे तो कोई भी चीज़ें आप भूलोगे नहीं, ठीक है। आपको पता हो जाएगा, पता चल जाएगा कि कैसे क्वेश्चन आएगा। और, और ये मॉडल पेपर जो है ना, सेम टू सेम जो मैंने प्रोवाइड किया उसी से संबंधित पूरे प्रश्न हैं, तो आपको सेम टू सेम ऐसी प्रश्न देखने को मिलेगा और इस मॉडल पेपर से भी प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा, ये भी मैं कह रहा हूँ, ठीक है, क्लियर है। चलो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो उचित विकल्प, विकल्प चितवा लिखे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो राष्ट्रीय ताप विद्युत केंद्र अस्ति, तो क्या है, तो कोरबा नगर है, तो यहाँ पे आपको ग ऑप्शन लेना है। सीधी सी बात है, कोरबा में हमारे ताप विद्युत क्षेत्र है, वहीं से हमें बिजली मिलता है, तो कोरबा लेना है यहाँ पे। इसके बाद देखो अरपा नघा, एक सेकेंड क्या दिखाई थे, दयो तटियो जांजगीर जांजगीर बिलसायो दत्वान, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या लेना है, यहाँ पे आंसर में लेना है कल्याण साय लेना है, ठीक है। जांजगीर चांपा से कौन था, कल्याण साय था। चलो कुशलम कुशला निपुणा प्रवीणा योगे विभक्ति अस्ति, तो यहाँ पे कौन सा विभक्ति है ये पूछ रहा है, तो यहाँ पे आपको लेना है सप्तमी विभक्ति है ये। इसके बाद है तत्र बीएड, तत्र बीएड प्रशिक्षण इस्यापि समुचिता नवचारी व्यवस्था वर्तते अस्मिन् वाक्ये अवयव पदे पदम अस्ति, तो यहाँ पे अवयव पद बताना है, तो कौन सा अवयव पद है यहाँ पे इस पूरे वाक्य में, तो तत्र अवयव पद है। इसके बाद है निर्दिशंति, निर्दिशति पदे उपसर्ग अस्ति, तो यहाँ पे उपसर्ग कौन सा है, तो इस निर्द निर्दिशति में उपसर्ग कौन है, तो नीर यहाँ पे उपसर्ग होगा, ठीक है। मैंने उपसर्ग और प्रत्यय बहुत ही बारीकी से बताया है, तो आपको पता होगा। चलो उसके बाद देखो उचित विकल्प चितवा रिक्त स्थान, ठीक है, रिक्त स्थान यहाँ पे बताना है, तो ये भरना है आपको रिक्त स्थान में, ठीक है। तो देखो पहला का है रायपुर विवेकानंदन विद्यापीठम खाली स्थान, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा आंसर में आपको लेना है स्थापितम लेना है। इसके बाद है दूसरा देखो खाली स्थान पिबेत पया, तो यहाँ पे निशांते पिबेत पया लेना है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद देखो तीसरा क्या है, तीसरा में यहाँ पे देखो सज्जया ठवाचः खाली स्थान संधि अस्ति, तो यहाँ पे लेना है प पर सवर्ण संधि, ठीक है। कौन सी संधि है, पर सवर्ण संधि। मैंने पर सवर्ण संधि अनुस्वार और जसवा तीनों से ही क्वेश्चन आएगा मैंने बताया था, ठीक है। तो अगर आप अच्छे से उसको तैयार कर लोगे तो वहाँ से क्वेश्चन फिक्स है आने, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद देखो कवि प्लस खाली स्थान इति कवित्वम भवति। अब देखो यहाँ पे प्रत्यय बताना है, सीधी सी बात है, यहाँ पे मुझे पता चल गया कि यहाँ पे कवित्तम लगा है, त्व त्व वाला मैंने बताया था ना आपको। तो आपको क्या लेना है प्रत्यय, जब मैं आपको बता रहा था तो प्रत्यय पांचों प्रत्यय के बारे में बताया था, तो त्व त्व प्रत्यय लगेगा यहाँ पे, तो क्या लेना है यहाँ पे, त्व लेना है, ठीक है। इसके बाद देखो नेक्स्ट क्या है, नमः स्वस्ति, एक सेकेंड, उसके बाद क्या है स्वाहा योगे खाली स्थान अस्ति, तो यहाँ पे लेना है विभक्ति लेना है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद देखो सही जोड़ी मिलाना है आपको।
तो यहाँ पे देखो मयम, मयम को आपको लेना है, ख में लेना है, चतुर्थ चतुर्थी विभक्ति में लेना है। यथा, यथा को क में लेना है, अवयव में लेना है। और ज्वरेण वेप, वेपते, इसको आपको लेना है, घ में लेना है, में शरीरम में लेना है। फिर सेवाश्रय, सेवाश्रयम इसको लेना है, अंगा में लेना है, वर्धयाम में लेना है, और यहाँ पे जनका जो है वो ग में लेना है, आपको प्रथमा विभक्ति में लेना है। ठीक है, आपको समझ में आ रहा है। चलो आगे दिखाता हूँ। उसके बाद दो, दो नंबर क्वेश्चन यहाँ पे देखो, दो नंबर क्वेश्चन में अधोल, यहाँ पे दो नंबर क्वेश्चन संस्कृत भाषा में लिखित लिखा हुआ है। ठीक है, तो देखो 126, 117, इसके लिए मैंने बहुत ही बारीकी से आपको ट्रिक बताया था। अगर उस ट्रिक को यूज करोगे तो ये आसानी से बन जाएगा। उस ट्रिक के माध्यम से आप याद कर लेना सभी चीज़ों को, तो बहुत कम समय में याद हो जाएगा। तकरीबन 10 मिनट में मैंने बताया था, याद हो जाएगा पूरा का पूरा। तो देखो यहाँ पे 126 है, 126 है और 117 है, तो आप यहाँ पे 20 को तो अलग ही कर लो। ठीक है, अब 6 बस बचा है, तो 6 को क्या बोलते हैं, षड बोलते हैं ना, तो यहाँ पे षड लगा देना है। बाकी, बाकी क्या है, एक, एक सौ उन्नीस के बाद जो 120 आता है, 120 से 129 तक के हर एक शब्द के पीछे में यही शब्द लगेगा। क्या लगेगा, बीस, बीस, एक सेकंड ना, मुझे भी साफ नहीं दिखाई दे रहा है, मैं देख रहा हूँ। ठीक है, बीस, बीस त्याधिकम, ठीक है, हाँ ठीक है, बीस त्याधिकम शतम, शतम लगेगा। ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कि 120 से लेके 129 तक के यही शब्द लगेगा मात्र, बाकी जो मान है ना वही बस बदलेगा। जैसे एकम, दुअम, द्वा, त्रेय, ऐसे बस है ना, यही बस सामने सामने में लगते जाएगा, बाकी सब सेम रहेगा। फिर 117 को देखो, 117 में क्या है, अगर 110 से है, मतलब 109 से अधिक है, 110 से लेकर 119 तक के शब्दों के लिए क्या लगाना है आपको, दशाधिकम लगाना है। तो देखो सप्त है तो सप्त दशाधिकम शतम, इस तरह से मैंने ट्रिक बताया था आपको, तो वही ट्रिक का यूज करके यहाँ पे बनाना है। ठीक है, चलो इसके बाद देखो यहाँ पे संधि विच्छेद है। संधि विच्छेद को भी मैंने बताया था कहाँ कहाँ से आएगा, अनुस्वार से आएगा, जसवत से आएगा, और एक एक क्या था, पर सवर्ण से आएगा। तो देखो यहाँ पे पर सवर्ण से आया है और जसवत से आया है, तो यहाँ पे देख सकते हैं चंचलम, ठीक है, चन चम धन चलम पर सवर्ण संधि है, फिर सुप प्लस अंतः जसवत संधि है। तो इसको मैंने पूरा आपको बताया था, ठीक है, तो ये भी याद कर लेना, ठीक है, वहीं से याद करना है। अगर, अगर वहाँ से अगर आप याद किए हैं तो ये आसानी से आपका बन जाएगा। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद है प्रत्यय च पृथक कुरुत, ठीक है, तो प्रत्यय को आपको पृथक करना है। पूरा प्रत्यय के बारे में मैंने बताया था। जैसे किशोरी शब्द दिया है तो इसमें अगर प्रत्यय अलग करने के लिए कहा है तो कौन सा प्रत्यय है, तो मैंने पांचों को बताया था, डीप है, टाफ है, ऐसा बताया था ना, तल प्रत्यय है, ठीक है, ठक प्रत्यय है और स्वयं प्रत्यय है, पांच ही तो प्रत्यय है, इन पांचों का उपयोग करके आपको बनाना है। तो देखो ये किशोरी है तो इसको मैंने बताया था, तो इसमें डीप प्रत्यय लगेगा, तो किशोर प्लस डीप लगाओगे किशोरी हो जाएगा। फिर है साप्ताहिक ही लगा है, मतलब एक प्रत्यय है, ठक प्रत्यय है मतलब, तो यहाँ पे क्या लगा, सप्ताह प्लस ठक लगा है। यह यहाँ पे ढक्कन का ढ है, ढक्कन का ढ नहीं होगा, ठक रहेगा ना, ठक प्रत्यय है यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे ठक हो जाएगा, सप्ताह प्लस ढक, ठीक, इस तरह से आपको बनाने हैं। फिर आगे देखते हैं पांचवा, देखो अधोलिखित शब्दे प्रयुक्तम उपसर्ग लिखित, ठीक है, उपसर्ग लिखना है यहाँ पे, उपसर्ग आगे में जुड़ता है, उपसर्ग के बारे में भी मैंने बताया था।
तो यहाँ पे प्र जो है उपसर्ग है और यहाँ पे अभी जो है वो उपसर्ग है, ठीक है। तो बस वही चीज़ आपको निकालना है, उपसर्ग प्रत्यय से भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पे देखो अधोलिखित यहाँ पे क्या है, धातु नाम, ठीक है, धातु धातु नाम वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों धातु में लिखने के लिखा है, देखो कत को है लिख और नृत्य, ठीक है। तो इसको पूरा पूरा आपको लिखना है, तो चलो इसको भी आप लोग देख लो, ठीक है। ये रहा इसका आंसर कहाँ पे है, एक सेकेंड, हाँ ठीक है, इसका आंसर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये रहा इसका आंसर, ठीक, आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। कौन कौन से लिखना है, इसके तीनों रूप जिस रूप में पूछा है वही चीज़ आपको लिखना है। लोट लकारे में प्रथम पुरुष में, इसको द्वितीय को लिख को पूछा है लिट लकार मध्यम पुरुष में, और नृत्य को लट लकार प्रथम पुरुष में पूछा है। तो यहाँ पे देख सकते हो तीनों रूप में ये लिखा हुआ है। फिर यहाँ पे देखो सतवा सातवां प्रश्न क्या है, समास विग्रह करना है। समास विग्रह को भी मैंने बताया था, तीन ही आएगा, द्वंद्व आएगा, द्विगु और बहुव्रीहि आएगा। द्वंद्व को मैंने क्या बताया था, द्वंद्व को दोनों जो पद है वो प्रधान होना चाहिए। जैसे जैसे कि देखो यहाँ पे क्या है, हस्तपादम लिखा हुआ है, तो हस्तो हस्तो च पदौ च इस तरह लिखा हुआ है, दोनों प्रधान है, द्विगु संख्यावाची होगा। तो यहाँ पे क्या है, त्रिलोकी है, त्रिलोकी कैसे लिखोगे, त्रयाणाम लोकानाम समाहारा लिखोगे। फिर बहुव्रीहि, बहुव्रीहि को क्या करोगे, अपनी कल खुद के ना होके दूसरे की इसमें व्याख्या किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, बहुव्रीहि कहते हैं। जैसे कि देखो नीलोत्पलम, नीलम प्लस नीलम उत्पलम यस्मिन तत्, इस तरह से आपको बताने हैं, ठीक। समझ में आ रहा है मैं क्या बता रहा हूँ। चलो इसके बाद देखो वाच्य, देखो वाच्य भी आएगा, मैंने बताया था, ठीक है। तो वाच्य में देखो क्या क्या आ सकता है, तो कौन कौन से वाच्य है यहाँ पे देखो, बाला दुग्धम पीबती, ठीक है। तो ये वाच्य पूछा है मात्र, तो यहाँ पे बताओगे आपको, आपको बताना है कि ये है कर्तृवाच्य है। इसके बाद देखो विद्यार्थी, विद्यार्थी भी, भी एक सेकंड क्या है, धावते, ठीक है। तो ये क्या है, भाववाचक है। फिर तेन यूनम दिश्य दिश्य धवे, ये क्या है, कर्मवाच्य है। तो ये सारी चीज़ें मैं मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी है, ठीक है, समझाया भी है। तो वहीं से आप टॉपिक से जहाँ जहाँ से मैंने याद करने के लगाया वहीं से याद करना और ये चीज़ देख लेना, ठीक है। ये सभी के सभी मैं आपको थोड़ा सा याद कराने के लिए ये सारी वीडियो बता रहा हूँ। फिर यहाँ पे मैंने हिंदी भाषा को याद करने के लिए है, नौवां प्रश्न आप देख सकते हो, ठीक है। नौवां प्रश्न में ये क्वेश्चन अगर याद कर लिए हैं तो ये आसानी से बन जाएगा। फिर मैं आपको दिखाता हूँ, दसवां प्रश्न दिखा देता हूँ, ठीक है। एक सेकेंड कहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे देखो दसवां प्रश्न में भी क्या है, गद्यांश दिया है, इसका हिंदी भाषा में अनुवाद करने के लिए लिखा है। तो ये देखो अनुवाद करना इस तरह से, ठीक है। इसके बाद मैं आपको आगे दिखा देता हूँ। फिर आपको ग्यारहवां प्रश्न है, ठीक है, ग्यारहवां प्रश्न में यहाँ पे श्लोक दिया है, इसको भी हिंदी भाषा में अनुवाद करना है। बारहवां में भी देखो हिंदी भाषा में अनुवाद करने के लिए श्लोक दिया है। मैंने जितना भी श्लोक आपको दिया है वो सब याद कर लेना, ठीक है। कैसे आ, कैसे दिया हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके बाद देखो तेरहवां जो है यहाँ पे प्रश्नों का उत्तर है, तो प्रश्नों के उत्तर वाला टॉपिक मैंने बता दी कौन कौन से आईएमपी है, तो यहाँ पे कुछ प्रश्नों का उत्तर दिया, इसको भी आप अच्छे से तैयार कर लेना, ठीक है। तेरहवां में जितने भी प्रश्न है वो सब अच्छे से तैयार कर लेना।
इसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ चौदहवां प्रश्न। देखो यहाँ पे चौदहवां में भी प्रश्न उत्तर है। चौदहवां में जो प्रश्न उत्तर दिया है वो किस में लिखना है, संस्कृत भाषा में उत्तर होगा, ठीक है। एक संस्कृत भाषा में उत्तर आएगा और एक हिंदी भाषा में उत्तर आएगा, ठीक। इसके बाद देखते हैं पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं। पंद्रहवां प्रश्न में देखो आ, क्या लिखा है, सूक्ति लिखने के लिए आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो सूक्ति है, चार सूक्ति लिखने के लिए आएगा, चार सूक्ति लिखना है, ठीक है। उसके बाद देखो नेक्स्ट दिखाता हूँ मैं आपको, एक मिनट, ठीक है, सूक्ति भी हो गया। इसके बाद देखो सोलहवां प्रश्न मैं दिखाता हूँ। सोलहवां सोलहवां प्रश्न में आपको अंक सूची प्राप्त के लिए मतलब यहाँ पे आपको लेटर लिखने को, लेटर के लिए आएगा, ठीक है। तो लेटर देख सकते हो ये रहा, ठीक है, ये अ और अ अथवा और यहाँ पे लगा हुआ है। इसके बाद मैं ब खंड दिखाता हूँ। ब खंड को भी मैंने आपको बताया था, चार इंपॉर्टेंट यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे अपठित गद्यांश है, यहाँ पे जो जो पूछा उसका उत्तर आपको देना है। तो यहाँ पे अथवा में अगर ऊपर का नहीं बने कि नीचे वाले का आप बना सकते हो। तो उन चारों को अच्छे से तैयार कर लेना, वहीं से क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद निबंध, निबंध जो होगा वो यहाँ पे देख सकते हो, सुभाष चंद्र बोस और महाकवि कालिदास का यही निबंध आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग एक बार इस पेपर को देख लेना, सेम पैटर्न में, यही पैटर्न में आपका क्वेश्चन आएगा और जो जो मैंने बताया वही से क्वेश्चन आएंगे। इसलिए आईएमपी में जितना मैंने क्वेश्चन आपको बताया वो सब अच्छे से तैयार कर लेना।